तो सवाल आप जानते हैं कि हमें 573 के कॉरस्पॉन्डिंग कितने वर्ड बन सकते हैं वो सारे बताने हैं, ठीक है। तो एक्सपेक्टेशन इससे है कि ये एक वर्ड की लिस्ट देगा। टोटल कितने वर्ड बताएगा? 24। तो 24 का कहाँ से आया? 5 की कॉरस्पॉन्डिंग है 4, 7 की कॉरस्पॉन्डिंग है 2, 3 की कॉरस्पॉन्डिंग है 3। तो 4 into 2 8, 8 into 3 is 24। हमें ये एक्सपेक्टेशन है कि हमें 24 वर्ड्स मिलेंगे। अब हम फेथ ये रख लेते हैं कि 73 अपना जवाब दे देगा। 73 के कितने हैं? 2 यहाँ से और 3 यहाँ से, two, two into three six, seventy three के 6 होते हैं, ठीक है। वो 6 कौन से होते हैं? देखो 73 के देख लेते हैं, यू और वी, ये है जी एच आई। तो 73 का हम ये फेथ रखेंगे कि 73 को बोला ना कि तू अपने वर्ड्स बता दे तो वो बता देगा। उसके वर्ड्स होंगे कौन से? U G, U H, U I, V G, V H, V I. अब हमें ये बताना है कि 73 के 6 वर्ड्स से क्या आप 573 के 24 बता, बना सकते हैं। मैं फिर से एक बार बता दूं, 73 के 6 वर्ड्स कैसे आए? 2 ऑप्शंस यहाँ से हैं, 3 ऑप्शंस यहाँ से हैं। 7 can give you 2 characters, 3 can give you 3 characters, total 6 words possible हो सकते हैं। 573 से कितने पॉसिबल हैं? 5 gives you 4 options, 7 gives you 2 options, 3 gives you 3 options, तो 24। तो 73 के 6 वर्डों से क्या तुम 573 के 24 वर्ड्स बना सकते हो? मैं कहता हूँ बना सकते हो। कैसे भैया? 5, 5 will manifest itself as M और एन और ओ और पी। तो पहले एम इन सब के साथ, 5 अगर एम के रूप में आया तो उनके साथ कंबाइन करके टोटल 6 वर्ड्स पैदा करेगा। वो कौन से वर्ड्स होंगे? M U G, M U H, M U I, फिर M V G, M V H, M V I. अगर 5 आता एन के रूप में तो वो एन एन के साथ इंटरेक्ट करके 6 वर्ड पैदा करता। अगर 5 आता ओ के रूप में तो ओ इनके साथ इंटरेक्ट करके 6 वर्ड पैदा करता। अगर 5 पी के रूप में आता तो पी इनके साथ इंटरेक्ट होकर 6 वर्ड पैदा करता। तो 6 प्लस 6 प्लस 6 प्लस 6 24 वर्ड्स हो जाते हैं, ठीक है। तो ये है बेसिक प्रमाइज। तो इसकी बेसिस पर हम कोड लिखने की कोशिश करते हैं, ठीक है जी। तो मैंने बनाया स्कैनर, मैंने बनाया स्ट्रिंग, ठीक है, और फिर मैंने लिखा array list of string words equal to get KPC, वो एस टी आर पास कर दिया।
और उसके बाद हमने क्या किया, हमने सेमी कॉलन गलत लगाया था। फिर जो वर्ड्स आएंगे system dot out dot print line कर देंगे हम उन वर्ड्स को। केबीसी कॉलम रखा है। अच्छा, अब एक चीज़ ये है, ये आपको की कोड्स दे रखे हैं, zero stand for that, one for that, two for that, so on and so forth. तो हमें उसका एक ग्लोबल एरे बनाना होगा। ग्लोबल एरे को हम स्टैटिक से डिफाइन करते हैं। स्ट्रिंग का एरे है तो स्ट्रिंग के सामने ऐसा लिखा, ठीक है, इसको बोलूँगा मैं कोड्स, ये कोड्स हैं हमारे, ये हमने डिफाइन कर देना है। तो ज़ीरो पर ये ज़ीरोथ है, ये वनथ है, ऐसे ऐसे, ठीक है। तो ये चाहिए होंगे। ज़ीरो पर है डॉट सेमी कॉलन, वन पर ए बी सी, फिर डी ई एफ, फिर G H I. This is first, zero पर, वन पर, टू पर, थ्री पर, आगे का देख कर आते हैं, four five six, J K L M N O P Q R S. तो जिस इंडेक्स पे है ना, मैं उसी इंडेक्स पे डाल रहा हूँ। सातवें इंडेक्स पे टी यू, आठवें पे वी डब्ल्यू एक्स, नौवें पे Y Z. T U, V W X, Y Z. चलिए अपने ये कोड्स बन गए। अब हमें एक कॉल लगाया गया, तो अब यहाँ पर देखिएगा, तो जो हमें स्ट्रिंग पास की गई है वो असल में 573 ऐसी ऐसी होगी। तो जो स्ट्रिंग है वो 573 होगी। उसमें 573 क्या रिप्रेजेंट करता है कि पहले पाँच की दबी, फिर सेवन दबी, फिर थ्री दबी, ठीक है। तो हमें उससे बताना है। तो उस 573 का मैंने क्या करना है, फाइव अलग कर लिया, ये पिछली बार भी हमने किया था। 573 अगर आया था, 573 इनपुट के लिए फाइव अलग निकाल लिया और 73 अलग निकाल लिया। हमें तो 573 का जवाब देना है, फाइव अलग कर दिया, 73 अलग कर दिया। अब मैंने एक फेथ रखा और कॉल लगा दी Recursion रिजल्ट कि भाई 73 के तो आ जाएंगे छः वर्ड्स, आर ओ एस पास कर दिया तो 73 के वहाँ से वर्ड्स आ गए। मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि आ गए, आ गए, लेकिन मुझे तो 573 का जवाब देना है। 573 में चौबीस, मुझे तो वो वो रिटर्न करने हैं। My result equal to new array list. Recursion result में तो सिक्स वर्ड्स ऑफ 73 आए हैं। है, मुझे यहाँ पर माई रिजल्ट में रिटर्न करने हैं 24 वर्ड्स ऑफ 573। तो अब क्या किया जाए, रिकर्शन रिजल्ट के वर्डों के साथ क्या किया जाए कि हमारे बन जाएं 24 वर्ड्स। तो जो ये 6 वर्ड्स हैं ना जो इस लिस्ट में भरे हुए हैं, ये 6 के 6 के साथ 5 इंटरेक्ट करेगा, 5 इंटरेक्ट करेगा जो भी इसके ऑप्शन हैं, एम के रूप मतलब मगर ये होता, लेट से ये फिफ्थ होता, फिफ्थ है नहीं है वैसे, 0 1 2 3 4 5, 5 तो एम एन ओ है। तो असल में जो वर्ड्स बनेंगे ना हमारे इस केस में वो अलग बनेंगे, जो हमने कोड यहाँ डिस्कस किया हुआ है वो अलग है और जो वहाँ हमें कोड मिला है वो अलग है। तो हम एक नया एग्जाम्पल उठा लेते हैं। लेट से हमें दिया गया है 678, जो वर्ड दिया गया है वो है 678, 678। तो जो छठे सातवें और आठवें इंडेक्स पे पड़ा है ना वो ये पड़ा है, 6 is P Q R S, 7 is T U, 8 is V W X. तो 678 ये कहता मैं 6 यहाँ ले जाता हूँ, तुम 78 का जवाब ला दो। 678 कितने होते, 4 into two into three, four into two eight three, twenty four words होते। और 78 कितने होते, टू इंटू थ्री सिक्स। तो एग्जाम्पल वही बन गया, बस वैसा सही हो गया कि 678 के लिए सोच लेते हैं हम। हम्म, 678 के 6 को अलग किया, 78 को अलग किया, तो 6 वर्ड्स ऑफ 78 हमारे पास आ जाएंगे। मगर हमको बनाने हैं 24 वर्ड्स फॉर 678। कैसे बनेंगे? जो आपका 6 है ना वो P की तरह आ सकता है, Q की तरह आ सकता है, R की तरह आ सकता है, S की तरह आ सकता है। तो P Q R S को उनके 6 के 6 वर्डों के साथ इंटरेक्ट करा के इस लिस्ट में ऐड किया जाए तब बनेगी बात। तो देखिए मैं किस में लूप लगा रहा हूँ, int i equal to 0, i less than, बहुत ध्यान से देखना, codes of, codes of character, character कौन सा था आपका 6, तो मैंने छठी पोजीशन से अपना ये स्ट्रिंग उठा ली, ये वाली, मैं इसको बोलूंगा कोड फॉर सी एच, तो कोड्स ऑफ सी एच लगा दिया मैंने उसमें, कोड्स में छठा इंडेक्स लगाया तो मुझे पी क्यू आर एस मिला ना, तो यहाँ पर मैं लिखूंगा कोड्स फॉर सी एच की लेंथ, उस पर अगर लूप लगाया जाए तो आपको मिलेगा पी, फिर क्यू, फिर आर, फिर एस। क्या मैं इसे बोलूँगा सी एच कोड, कोड से आने वाला कैरेक्टर, कोड तो पी क्यू आर एस है, उससे आने वाला कैरेक्टर, तो codes for C H dot char at I.
अब ये Recursion रिजल्ट में लूप लगाया जाए, for string R S T R in recursion result, उस पर लूप लगाया जाए। और देखिए माई रिजल्ट में क्या ऐड कर रहा हूँ, जो कैरेक्टर कोड आया है उसको आर एस टी आर के साथ ऐड करके ऐड कर रहा हूँ। तो कहोगे सर कच्चा कच्चा समझ में आया है, बहुत ही वेग लिखा है आपने, क्या चल रहा है? कोई बात नहीं बेटा, पक्का पक्का करते हैं, इसको लेकर चलते हैं, इसको यहाँ पटकते हैं, ठीक है। इनफैक्ट हमें कमेंटों की ज़रूरत नहीं है, अब अब कमेंटों की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हम इसे वहाँ ले जाकर एनालाइज करेंगे। तो हम थोड़ा सा कोड काटेंगे यहाँ से। साथ बने रहना मित्रों, साथ बहुत ज़रूरी है। <clears throat> तो ये कोड यहाँ रहा, ठीक है, ये कोड ये पड़ा, और ये P Q R S T U और वी डब्ल्यू एक्स थे। Six is six seven and eight, P Q R S T U V W X, हमें सिक्स सेवेंटी एट इनपुट के रूप में दिया गया। ये line number one, line number two, line number three, line number four, इस सारे को आप मान लीजिए लाइन नंबर फाइव और ये लाइन नंबर सिक्स। तो जब भाई लाइन नंबर वन चली तो आपने सिक्स को आइडेंटिफाई किया, लाइन नंबर टू चली तो आपने वन से लेकर एंड तक का सेवेंटी एट अलग कर लिया, लाइन नंबर थ्री चली तो आपकी कॉल लग गई भाई, कॉल किसको लगी, सेवेंटी एट को, ठीक है। पहले हाई लेवल ही एनालाइज करते हैं कि अगर सेवेंटी एट अपना वर्ड अपना सारा जवाब दे दे, पहले हाई लेवल कर रहे हैं, डेप्थ में नहीं जाएंगे। सेवेंटी एट कॉल लगा और सेवेंटी एट के यहाँ से मान लो कि आ गए छः जवाब, कौन से, T V T W T X, T V T W T X, U V U W U X, U V U W U W U X, ये छह वर्ड्स आ गए। अब जब इसकी चौथी लाइन चलती तो codes for C H, codes for C H, आपका जो कोड्स का एरे है उसमें आपने सी एच लगाया। सी एच क्या है आपका, ये कैरेक्टर छः, तो आपने छठे के अगेंस्ट जो ये जो आपका एरे था इसमें आपने छठे के अगेंस्ट जो स्ट्रिंग पड़ी है वो उठा ली, तो आपको पी क्यू आर एस मिल गया, पी क्यू आर एस मिल गया। अब आप पी क्यू आर एस में लगा रहे हैं लूप, तो पहली बार इसमें पी आएगा, फिर इसमें क्यू आएगा, फिर इसमें आर आएगा, फिर इसमें एस आएगा। तो six stand for P Q R S ना, तो आर ए में से हमने पी क्यू आर एस निकाल लिया। ये जो बाहर लूप चल रहा है ये पी क्यू आर एस पे चल रहा है, तो पहले पी उठा और Recursion रिजल्ट में जितनी भी स्ट्रिंगें पड़ी हैं उनके साथ कंबाइन होके माई रिजल्ट में ऐड हो गया। पी उठा, अंदर वाला लूप किस पे चल रहा है, Recursion रिजल्ट पे, मतलब इसके ऊपर।
ठीक है, तो आपका पी बाहर से आया, अंदर वाले ने इन सब पे लूप लगा दिया। पी इसके साथ कंबाइन हुआ, इसके साथ, इसके साथ, इसके साथ, इसके साथ, इसके साथ, सबके साथ कंबाइन होके P T V, P T W, P T X, P U V, P U W, P U X पैदा किया। फिर बाहर वाला लूप अगला कैरेक्टर उठा लाया विच इज क्यू, और क्यू इनके साथ कंबाइन हो गया। फिर बाहर वाला लूप लेकर आया आर, और अंदर वाले लूप ने आर को सबके साथ इंटरेक्ट करा के छः वर्ड पैदा कर दिए। फिर बाहर वाला लूप लाया एस, और अंदर वाले लूप ने एस को छः के साथ कंबाइन करके छः वर्ड और पैदा कर दिए। तो आपके कितने हो गए? चौबीस वर्ड्स हो गए। अब इसका इन डेप्थ एनालिसिस करते हैं। सिक्स सेवेंटी एट है जी, सिक्स सेवेंटी एट है। लाइन नंबर वन चलने से सिक्स नाइन्टी फाइव हो गया। लाइन नंबर टू चलने से सेवेंटी एट अलग हो गया। लाइन नंबर थ्री चलने से कॉल लगी सेवेंटी एट पे पहुंचे। अब कोड यहाँ आ चुका है। लाइन नंबर वन चलने से कैरेक्टर अलग, लाइन नंबर टू चलने से रेस्ट ऑफ द स्ट्रिंग अलग, लाइन नंबर थ्री चलने से कॉल लगी जी एट पर आ गए। लाइन नंबर वन चलने से कैरेक्टर हो गया जी। लाइन नंबर टू चलने से पता लगा रेस्ट ऑफ द स्ट्रिंग है ही नहीं। लाइन नंबर थ्री चलने से blank rest of the string को कॉल लग गई। अब रोकना चाहिए इसको, बेस केस बनाएंगे। बेस केस क्या है कि अगर कोई भी की, मैं बहुत अजीब बात बोलूंगा दोबारा से, अगर कोई भी की नहीं दबी तो कितने वर्ड पैदा होंगे? जनरली बच्चा बोलेगा भैया एक भी वर्ड पैदा नहीं होगा, अगर कोई की नहीं दबी तो वर्ड कौन सा पैदा हुआ? मैं बोलूँगा एक वर्ड पैदा होगा, वो वर्ड ब्लैंक है, उस वर्ड में कुछ नहीं है, तो वर्ड ब्लैंक है, पर एक वर्ड पैदा होगा। तो मैं सर ये क्या घटिया बात कर रहे हो, मैं आपको लेकर जाऊंगा भैया फिर टू रेस पर वन को, आप टू रेस पर जीरो को वन मानते हो या टू रेस पर जीरो को जीरो मानते हो? इसका बेसिकली मतलब है कि टू को एक बार भी मल्टीप्लाई नहीं करना, टू को एक बार भी मल्टीप्लाई नहीं करना, ओके, तो वन पैदा होगा या जीरो। और हम ये कहा करते हैं कि टू रेस पर जीरो जीरो के बराबर नहीं होता, टू रेस पर जीरो वन के बराबर होता है। तो वैसी ही बात है, एक बार भी इसमें बात थी, एक बार भी मल्टीप्लाई नहीं करना तो क्या पैदा होगा? वन। अब वैसा ही है, एक भी की नहीं दबी, कौन सा वर्ड पैदा हुआ? एक वर्ड पैदा हुआ। कौन सा वर्ड? ब्लैंक वर्ड। एक ब्लैंक वर्ड पैदा हुआ, है कुछ नहीं उसमें, ब्लैंक है, पर एक वर्ड पैदा हुआ। ठीक है, अब ये रिटर्न हो गया। बेस केस ऐसा बनाएंगे और लाओ इस बेस को उसको लिखाते हैं। आइडेंटिटीज मैथ में इसी तरह से काम करती हैं। ये ये वाली जो बात है ना, ये बेस केस वाली बात, इस तरह की अजीब सी बेस केस वाली बात ये आती रहेगी। ठीक है, तो मैं इसको ना एक पर्टिकुलर question आएगा जहां पर मैं इसको बहुत अच्छे से डिफाइन कर पाऊंगा, तब आप बात को सुनिएगा, आपके एकदम दिल में दस्तक करेगी मेरी बात। तब तक आप यही बात पकड़ के रखिए कि देखिए जैसे टू पर जीरो वन होता है वैसे ही है, वैसे ही है। क्या चीज़ कि जब कोई की नहीं दबी तो एक वर्ड पैदा हो गया। कौन सा वर्ड? ब्लैंक वर्ड। तो B result dot add blank. तुम कहोगे सर इससे फ़ायदा क्या होता है, आप ये ये खाली भी क्यों ऐड करते हो? मैं कहता हूँ बेटा दोनों बातों में बहुत फ़र्क है।
अगर मैं एरे लिस्ट में एक, एक ब्लैंक ऐड कर देता हूँ तो एरे लिस्ट का साइज वन हो जाता है, उसके अंदर जो कंटेंट है उसका साइज जीरो है। एक ये एरे लिस्ट है जिसका साइज ही जीरो है, एक ऐसी लिस्ट है जिसमें एक एलिमेंट पड़ा है वो एलिमेंट ब्लैंक है। दोनों में फर्क है, इसका साइज वन है, इसका साइज जीरो है, इसके अंदर कुछ है ही नहीं, इसमें एक चीज़ है उसका साइज जीरो है। दोनों बातों में फर्क है। मतलब ये तो है कि बाल्टी ही खाली है, ये ऐसा है बाल्टी में मग्गा है, मग्गे में पानी नहीं है, ठीक है, ऐसा कुछ है। चलिए अब इससे फायदा क्या मिलेगा, यहाँ पर वापस आए, फोर्थ लाइन चलेगी, फोर्थ लाइन पे आपकी नई रिजल्ट लिस्ट डिक्लेयर हो गई। अब फिफ्थ लाइन चली, फिफ्थ लाइन है लूप में लूप, तो आपने एट के अगेंस्ट कोड रीड किया, एट के अगेंस्ट कोड है वी डब्ल्यू एक्स, बाहर चल रहा है वी डब्ल्यू एक्स पे लूप, अंदर चल रहा है जो आपकी Recursion रिजल्ट आई है उस पर लूप, तो उसमें तो एक ही एलिमेंट है, तो बाहर का वी इसके साथ इंटरेक्ट किया तो वी पैदा हुआ, बाहर का डब्ल्यू इसके साथ इंटरेक्ट हुआ तो डब्ल्यू पैदा हुआ, बाहर का एक्स इसके साथ इंटरेक्ट हुआ तो एक्स पैदा हुआ, तो आपके तीन वर्ड्स हो गए। छठी लाइन पे आपने इसको रिटर्न कर दिया। अब इसे चली चौथी लाइन जिसपे इसकी लिस्ट डिक्लेयर हो गई। अब चली पांचवी लाइन, पांचवी लाइन मतलब ये, तो सेवन के कॉरस्पॉन्डिंग कोड्स, सेवन के कॉरस्पॉन्डिंग कोड्स हैं, कैरेक्टर था आपने एरे में लगाया सेवन, सेवन के कॉरस्पॉन्डिंग आपको मिल गया टी यू, तो ये टी यू, बाहर वाला लूप जो चल रहा है वो टी और यू के ऊपर चल रहा है, अंदर वाला लूप वी डब्ल्यू और एक्स पे चल रहा है। तो टी उठा, वी के साथ भी, डब्ल्यू के साथ भी, एक्स के साथ भी कंबाइन हो गया, टी वी फिर टी डब्ल्यू फिर टी एक्स, फिर बाहर वाला लूप आगे बढ़ा, यू तीनों के साथ कंबाइन हो गया, U V U W U X. अब आपने सिक्स लाइन पे रिटर्न कर दिया। चौथी लाइन जब यहाँ पर चली तो यहाँ की एरे लिस्ट डिक्लेयर हुई। पांचवी लाइन कोड, पांचवी लाइन में लूप का लूप चलेगा, पांचवी लाइन में कोड सिक्स के अगेंस्ट है पी क्यू आर एस, बाहर वाला लूप चलेगा पी क्यू आर एस पे, अंदर वाला लूप चलेगा T V T W T X U V U W U X के ऊपर। तो बाहर से पी उठा, इन छह के साथ, छह के साथ कंबाइन कर गया और छह वर्ड्स पैदा हुए। बाहर से क्यू उठा, इन छह के छह के साथ कंबाइन कर गया और छह वर्ड्स और पैदा हुए। बाहर से आर उठा, छह वर्ड्स और, बाहर से एस उठा, छह वर्ड्स और, और फिर सिक्स लाइन पे ये चौबीस की आपने एरे लिस्ट रिटर्न कर दी। एक बार देख लें वो चौबीस वर्ड्स हैं कौन से। पी जब इनके साथ कंबाइन होगा तो क्या पैदा होगा, P T V, P T W, P T X, P U V, P U W, P U X. फिर बाहर से आया क्यू और इनके साथ कंबाइन होगा तो क्यू के साथ यही वाले वर्ड पैदा होंगे, so and so forth, R and S के साथ। ठीक है, तो हमारा कोड मोर और लेस हो रखा है। अच्छा, इसमें एक छोटी गलती है, स्लाइट स्लाइट मिस्टेक। मैंने ये देखिए सिक्स सेवेंटी वन पास किया था तो मैंने ये जीरो करेक्टर निकाल के सिक्स निकाल लिया था। मैं कोड्स के एरे में सिक्स लगा रहा हूँ, कोड्स के एरे में सिक्स लगा रहा हूँ, तो मुझे पी क्यू आर एस मिलना चाहिए कोड फॉर सी एच में, मिलेगा नहीं। असल में बात पता है क्या है, एक सटल सी बात समझाऊंगा मैं आपको।
This is not equal to this. ये करेक्टर का छः है, ये नंबर का छः है। कैरेक्टर के अगेंस्ट तो आस्काई कोड होता है एक, जैसे ए होता है ना, ए का आस्काई कोड होता है 97, इसी तरह से जीरो का आस्काई कोड होता है 48, 1 का आस्काई कोड होता है 49, 2 का आस्काई कोड होता है 50, 3 का आस्काई कोड होता है 51, 4 का आस्काई कोड होता है 52, 5 का आस्काई कोड होता है 53, 6 का आस्काई कोड होता है 54। तो बेसिकली जब तुम 6 और 6 को कंपेयर कर रहे हो ना, तो ये वाला 6 जब करेक्ट इंटीजर के साथ कंपेयर होगा तो इसका आस्काई कोड कंपेयर होगा which is 54, and 54 certainly is not equal to 6। तो अगर आप कैरेक्टर वाले नंबर को असली नंबर बनाना चाहते हैं तो उसमें से 48 माइनस करना पड़ता होता है। 54 में से 48 माइनस करोगे तो 6 आएगा। मतलब 6 is not equal to 6, but 6 minus 0 is equal to 6। क्यों? ये 6 54 है, ये 0 48 है, तो 54 माइनस 48 है 6, तो 6 इज इक्वल टू 6 हो जाएगा। तो this is equal to 6, 6 minus 0। तो कब, अरे, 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 मैं दोबारा से बात बोलता हूँ, गलती हुई थोड़ी। देखिए मैं ये बोल रहा था कि देखिए 6 is not equal to 6, क्योंकि ये 60 तो 6 जब इंटीजर के साथ कंपेयर होगा तो 54 के रूप में इसका आस्काई कंपेयर होगा। असल में अगर कभी भी कैरेक्टर को आपको नंबर बनाना हो तो ट्रिक ये होती है उसमें से 0 माइनस कर दें कैरेक्टर वाला। तो क्यों 6 का आस्काई 54 है, 0 का आस्काई 48 है, तो असल में जब तुम ये कर रहे हो तो 54 में से 48 माइनस हो रहा है जो कि नंबर वाला 6 है। ठीक है, तो आपको एक छोटी सी गलती है, जहां भी आप ये यूज़ कर रहे थे ना ए सी एच एरे में से निकालने के लिए, कोड्स वाले एरे में से निकालने के लिए, वहां पर इसमें से आप 0 का आस्काई माइनस कर दें, 0 एज ए करेक्टर का आस्काई माइनस कर दें। ठीक है, तो I think we are somewhat good now. 678 के लिए मैं यहाँ पर रन करके देखता हूँ, कोई कंपाइल टाइम एरर होगी तो यहाँ पर हमें आइडेंटिफाई हो जाएगी। तो yes we have an error at line number 8। हाँ जी, स्ट्रिंग में नेक्स्ट इंटीजर पकड़ा है हमने, हमने बदतमीजी करी है तो उसे ठीक कर लिया है। अब कोई और गलती होगी तो तुम्हें नजर आएगी। Okay, we have an error at line number 28। तो कोड फॉर सी एच, हाँ जी इसका नाम कोड फॉर सी एच नहीं, कोड फॉर सी एच था इसका नाम। तो हमें कुछ दिख रहा है, आए हैं हमारे 24 वर्ड, गिन लो, मैं नहीं गिनना। ठीक है, लाइए सबमिट लगाएं। तो सबमिट करने वालों की कभी हार नहीं होती, शायद उनका कोड उड़ जाता है पर कभी कभी। Okay, nevertheless now we are done with it. तो यही कोड था, अब हम एडिटर से उठा के चिपका लेते हैं, सोल्यूशन से उठा के। ठीक है, ऊपर स्कैनर वगैरह से फ़र्क नहीं पड़ता, मैं आपको वो कोड लिख देता हूँ जिसके आप फेमिलियर हैं।
New scanner system dot in string str equal to scanner dot next. ठीक है, बाकी आई थिंक हमने यही किया था, कोड्स ऐसे ही बनाए हुए थे, uh, ये ऐसे ही डिक्लेयर किया था, कैरेक्टर निकाला था, आर ओ एस निकाला था, आर एस माई रिजल्ट। ये 48 जो लिख रखा है इसको हमने ऐसे नहीं लिखा था, इसको हमने ऐसे लिखा था 0। ठीक है, इनफैक्ट हमने ऐसे लिखा था, हमने यहाँ पर ऐसे लिखा था string code for C H, code for C H ऐसा लिखा था, code for C H equal to codes C H minus zero. ठीक है, और फिर क्या लिखा था वो भी लिख देते हैं, जैसे लिखा था वही कोड लिख रहा हूँ मैं दोबारा से। Int i equal to zero, i less than code for C H dot size. विश्वास कीजिएगा कोई फ्रॉड नहीं है, जेन्युइनली लॉग आउट हो गया था। C H code equal to code for C H dot char at I. ठीक है, हमने ये कोड लिखा था। Recursion result my result, code for C H निकाला, इसमें से पी क्यू आर एस निकाला, उस पर लूप चल रहा है, उसमें से एक कैरेक्टर निकाला, पी निकाला और उनके साथ इंटरेक्ट करा दिया। ठीक है जी, लाइए इस बार सबमिट करके देखें तो कंपाइलेशन एरर आ रही है, कुछ गड़बड़ हो गई हमसे। 678 मैं रन करता हूँ कंपाइलेशन एरर अपनी ढूँढने के लिए। कोड फॉर सी एच, हाँ जी, साइज नहीं होता, लेंथ होता है हमारा फंक्शन स्ट्रिंग में, साइज फंक्शन होता है एरे लिस्ट में। अब कोई गलती है, char can not be converted to string, बिल्कुल ये तो कैर है। जब आप कैर ऐड करोगे स्ट्रिंग के अंदर तो कैर मिलेगा ना आपको। Now you are getting the same old thing. अब हम इसे सबमिट करते हैं, तो this must get accepted. Accept हो रहा है। उम्मीद करता हूँ आप मुझे विश्वास करेंगे कि स्ट्रैटेजी में कोई फ्रॉड नहीं था, लॉग आउट हो गया था, उस टाइम पे सबमिट ही होने वाला था, फिर उसको कॉपी पेस्ट किया तो देर वर फ्यू मिस्टेक्स जो हमने रिजॉल्व करनी है। तो आई होप कि आपको समझ में आएगा हमने क्या किया है, हाई लेवल कैसे सोचा, फिर लो लेवल कैसे सोचा। जो एक बात आपको परेशान कर सकती है वो ये कर सकती है कि खाली खाली कोई जब कोई बटन नहीं दबाया तो एक वर्ड कैसे पैदा हुआ। तो मैं कह रहा हूँ यार वो वर्ड स्पेशल वर्ड है, वो वर्ड ब्लैंक वर्ड है। जैसे आप टू रेस पर जीरो को वन मानने से आपने कभी एतराज़ नहीं किया तो इस बात पे क्यों शक कर रहे हो। इस बात का एक बहुत प्रिसाइज जवाब मैं दूंगा एक पर्टिकुलर question में जो आने ही वाला है, तब हम इसके बारे में ज़्यादा बात करेंगे। मिलते हैं अगले सवाल में। Thank you very much.